तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूपी की 25 महत्वपूर्ण बड़ी खबरों में। आइए जानते हैं यूपी की कुछ खास खबरें। 35 लाख युवाओं को फ्री टैबलेट स्मार्टफोन बांटने की तैयारी योगी सरकार कर रही है। वहीं आदिपुरुष फिल्म को लेकर भी एक बड़ा अपडेट आ गया है। अगर आप एक राशन योजना का लाभ लेते हैं तो राशन को लेकर क्या नई जानकारी है, आइए जानते हैं। वहीं वेदर को लेकर एक बड़ा अपडेट आ गया है, अगले सात दिनों तक भारी बारिश का अलर्ट है। लेकिन आज कितने जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है और आप अपने जिले का नाम तुरंत यहां पर कमेंट कर दीजिए। वहीं कांवड़ यात्रा को लेकर भी एक बड़ा अपडेट आ गया है। वहीं एलपीजी गैस सिलेंडर का ताजा रेट भी जारी हो गया है, कितना रुपए सस्ता हुआ है। वहीं आधार लिंकिंग को लेकर भी एक बड़ा अपडेट आ गया है। तो आइए जानते हैं आज की ये पच्चीस महत्वपूर्ण बड़ी खबरें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात कर ले पहले खबर की तो कांग्रेस नेता ने भी कर लिया है समान नागरिक संहिता का समर्थन, बोले जय श्री राम। या दोस्तों कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता और हिमाचल प्रदेश की सरकार में मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने इसका समर्थन किया है। हालांकि उन्होंने भाजपा को इस मामले पर प्रोपेगेंडा नहीं करने की नसीहत भी दी है। आपको बता दें दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा समान नागरिक संहिता यानी यूसीसी का मुद्दा देश के सामने रखते ही सियासी बयानबाजी जारी है। आम आदमी पार्टी और उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना ने इसका समर्थन किया है। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी के दिग्गज नेता और हिमाचल प्रदेश की सरकार में मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने भी इसका समर्थन किया है। अच्छा, राशन को लेकर एक बड़ा अपडेट आ गया है। अगर आप भी राशन योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि 15 जुलाई से राशन मिलेगा। लेकिन राशन कार्ड धारकों को एक बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि इस बार राशन कार्ड की जांच होगी। अगर आप आर्थिक रूप से मजबूत पाए जाएंगे तो आपको राशन नहीं मिलेगा और इसकी जांच कोटेदार ही कर रहा है। आपको बता दें कई जिलों में इसकी शुरुआत होने वाली है। युद्ध स्तर पर यह कार्य शुरू होगा, जिसमें अगर आप राशन योजना का लाभ ले रहे हैं तो सबसे पहले आपको राशन कार्ड की जाँच करानी होगी। बहुत सारे एक्सपर्ट द्वारा यह जानकारी दी गई है। मीडिया रिपोर्ट में भी ये खबरें काफी ज्यादा वायरल हो रही हैं। अब देखना यह होगा कि राशन कार्ड की जांच किन लोगों की होती है और किन लोगों को इस बार राशन से वंचित रहना पड़ सकता है। वही दोस्तों राशन को लेकर बिजनौर से भी एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसमें राशन डीलर अंगूठे लगवा लेता है मगर राशन नहीं देता। अधिकारी के पास शिकायत लेकर पहुंच गए हैं ग्रामीण। जी दोस्तों, ग्राम पंचायत करीग नगर उर्फ उढ़ेला के राशन कार्ड धारक ओमपाल सिंह, जसवंत महिपाल सिंह और इसके साथ ही कई अन्य लोग राशन डीलर शिव कुमार की एसडीएम से शिकायत की थी। उन्होंने आरोप लगाया कि राशन डीलर ने उन्हें मई माह का राशन वितरित नहीं किया, जबकि उन्होंने बायोमेट्रिक मशीन से अंगूठे लगवा लिए थे। अच्छा चलिए वेदर के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि अब तक का सबसे बड़ा अपडेट मौसम को लेकर आ गया है, क्योंकि लगभग 31 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। अन्य जिलों में छिटपुट बारिश होगी, लेकिन आपको बता दें सबसे पहले आप कमेंट कर दीजिए अपने जिले का नाम। यूपी में मानसून पूरी तरह से एक्टिव हो चुका है, ऐसे में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। जहां शुक्रवार को प्रदेश में ऐसी स्थिति रही, कई जिलों में भारी बारिश होती रही। शनिवार को भी भारी बारिश का अलर्ट ऐसे ही रहा। अब रविवार और सोमवार को भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। भारी बारिश के कारण उत्तर प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में लोगों को आजीविका बाधित हो रही है। वहीं पर सब्जी हो या फल हो, महंगे होते जा रहे हैं। कानपुर, लखनऊ, वाराणसी, प्रयागराज, अयोध्या, औरैया, उन्नाव समेत कई जिलों में यानी 40 से अधिक ऐसे शहर हैं जहां पर लगातार बारिश होती रही है। कहीं पर येलो अलर्ट है तो कहीं पर रेड अलर्ट जारी किया गया है। वाराणसी में भारी बारिश होने से मौसम सुहावना हुआ है। फिलहाल आपको बता दें इन जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। आप अपने जिले का नाम इसमें देख सकते हैं। यूपी मौसम विभाग ने लखनऊ, बाराबंकी, सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, बरेली, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, गोंडा, अयोध्या, सिद्धार्थनगर, बस्ती, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, गोरखपुर, मऊ, देवरिया, कुशीनगर, कानपुर, उन्नाव, आगरा, झांसी, वाराणसी, इन सभी जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। तो अगर आप यूपी में रहते हैं और अगर आप मांस का कारोबार कर रहे हैं तो थोड़ा अलर्ट हो जाइए, क्योंकि कांवड़ यात्रा जहां से गुजरेगी वहां पर मांस की दुकानें नहीं लगेंगी। सीएम योगी ने सख्त निर्देश दिया है। अब देखना यह होगा कि कांवड़ यात्रा में जहां जहां पर कांवड़ यात्रा गुजरेगी क्या वहां पर मांस की दुकानें लगने में पूरी तरीके से प्रतिबंध है या नहीं, क्योंकि आदेश तो जारी हो चुका है। और अगर आप ऐसी दुकानें खोलते हैं तो थोड़ा सा अलर्ट रहिए, क्योंकि खरीद बिक्री पर अभी प्रतिबंध लगा हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यूपी में कांवड़ यात्रा मार्ग पर खुले में मांस की बिक्री और खरीद पर रोक लगी है, आदेश जारी हो चुका है। वहीं सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद रखने के निर्देश भी अफसरों को दिए गए हैं। वही दोस्तों बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का परिणाम घोषित हो चुका है। वाराणसी की शालिनी टॉपर हुई है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट आ गया है। राज्य स्तरीय संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा 2023 की रैंकिंग जारी कर दी गई है। वाराणसी की शालिनी पटेल ने टॉप किया है। वही दोस्तों आला हजरत परिवार की बहू रही निदा खान ने यूसीसी का किया है समर्थन। पीएम मोदी को लिखा है पत्र। निदा खान ने कहा कि देश की सभी मुस्लिम महिलाएं इसके पक्ष में हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर उन्हें धन्यवाद दिया है। जी आपको बता दें दोस्तों, मुस्लिम महिलाओं का भी यूसीसी को समर्थन मिल रहा है। बरेली की आला हजरत दरगाह का दुनिया भर में नाम है। आला हजरत परिवार की बहू रही निदा खान ने समान नागरिक संहिता का समर्थन किया है। तो दोस्तों एलपीजी सिलेंडर का नया रेट जारी हो गया है, सस्ता हुआ है महंगा, आइए इसको चेक कर लेते हैं। दरअसल दोस्तों बता दें हर महीने की पहली तारीख को गैस सिलेंडर का दाम जारी होता है, जो या तो बढ़ता है या तो घटता है। लेकिन आपको बता दें एक जुलाई को इंडियन ऑयल की वेबसाइट के मुताबिक घरेलू और कॉमर्शियल एलपीजी सिलेंडर के दाम में किसी तरह का बदलाव नहीं हुआ है। ऐसे में गैस सिलेंडर धारकों को राहत मिली है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर एक बार दाम बढ़ने की बातें भी सामने आ रही थी। देश की राजधानी दिल्ली में घरेलू एलपीजी सिलेंडर की कीमत ग्यारह सौ तीन रुपए बनी हुई है। कॉमर्शियल एलपीजी सिलेंडर की कीमत सत्रह सौ तिहत्तर रुपए पर बरकरार है। यानी जहां पर जून महीने में कॉमर्शियल गैस सिलेंडर सस्ता हुआ था, मई महीने में एक सौ बहत्तर रुपए सस्ता हुआ था, लेकिन इस जून महीने में ना सस्ता हुआ है ना दाम बढ़े हैं। सो दोस्तों भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर को रघुराज सिंह ने कहा दलाल, स्वयं कराया अपने ऊपर हमला, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगा है। पिछले दिनों चंद्रशेखर आजाद पर सहारनपुर के देवबंद में जानलेवा हमला हो गया था। उन पर हमला होने और सीएम योगी द्वारा फोन न करने के सवाल पर ठाकुर रघुराज सिंह ने कहा कि सीएम की बराबरी करने के लिए पहले उनको खुद को ऐसा बनाना पड़ेगा या दर्शाना पड़ेगा, और जो बहन मायावती कह चुकी हैं यह दलाल है, दलालों को सीएम फोन नहीं करेंगे और न वह करेंगे। तो आधार लिंकिंग को लेकर बड़ा अपडेट आ गया है। दरअसल दोस्तों पैन आधार लिंकिंग की डेडलाइन खत्म हो गई है। सरकार ने किसे दी है राहत, किसका पैन रद्द हुआ है, आइए इसको जान लेते हैं। दरअसल बीते 30 जून को पैन आधार लिंकिंग की डेडलाइन खत्म हो चुकी है। ज्यादातर लोगों को उम्मीद थी कि इस बार भी डेट बढ़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऐसे में बहुत सारे लोग अभी भी पैन आधार को लिंक नहीं कराए हैं। अब आपको बता दें जुलाई महीने से आधार पैन लिंकिंग कराने से पहले के मुकाबले आपको ज्यादा जुर्माना देना पड़ सकता है। तीस जून तक आधार पैन लिंकिंग करने पर आपको एक हजार रुपए का चालान कटवाना पड़ रहा था। लेकिन दोस्तों अब आपको बता दें जिन लोगों को पैन आधार लिंक नहीं है अब उनका पैन कार्ड ऑटोमेटिक ही रद्द हो गया है।
और वो अपने पैन कार्ड से अकाउंट भी नहीं खुलवा पाएँगे और जहाँ जहाँ पर भी पैन की ज़रूरत पड़ती है, अब वो उस लाभ से वंचित रह जाएँगे। बताया जा रहा है कि दस हज़ार रुपये तक जुर्माना लगेगा। तो अग्निवीर की बड़ी भर्ती निकली हुई है। 20 जुलाई से लखनऊ, गोरखपुर समेत इन छह जिलों में अग्निवीरों की होगी भर्ती। आप भी अगर आवेदन करना चाहते हैं तो तुरंत तैयार हो जाइए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में अग्निवीर योजना के अंतर्गत भारतीय सेना के लिए भर्ती प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाएगा। जवानों की भर्ती की शुरुआत बीस जुलाई से लेकर सोलह जनवरी तक होनी है। भर्ती रैली फतेहगढ़, बड़ौत व लखनऊ, आगरा, अमेठी के साथ ही गोरखपुर में की जाएगी। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र के द्वारा इस संबंध में युवाओं को कोई समस्या न हो, इसके लिए निर्देश जारी कर दिया गया है। मुहैया कराई जाएगी सभी सुविधाएँ और इंप्रूवमेंट परीक्षा 10 से होगी। ऐसे में अभी भी आपके पास समय है, अग्निवीर की भर्ती होने वाली है, 20 जुलाई से शुरुआत होगी, तो आप ज़रूर आवेदन करें। तो वहीं पर राशन को लेकर एक नई जानकारी और आ गई है। आपको बता दें, तंग गलियों से बाहर लाई जाएगी राशन की दुकानें। आपने देखा होगा कि बहुत सारी राशन की दुकानें काफी अंदर गली में होती है, जहां पर गाड़ी मोटर वगैरह भी नहीं जा पाता, जहां पर दो पहिया वाहन भी जाना बड़ी मुश्किल से जाना पड़ता है। ऐसे में शहर व गांवों की तंग गलियों से राशन की दुकानों को अब बाहर सड़क पर लाया जाएगा। विभाग को सभी दुकानों को बाहर लाने के आदेश दिए गए हैं। जनपद में चार सौ बत्तीस राशन की दुकानों से राशन का वितरण होता है। जिले में करीब सौ दुकानें ऐसी होंगी जो तंग गलियों में है। यही कारण है कि शामली हो या लखनऊ या फिर वाराणसी, इन सभी जगहों से तंग गलियों से बाहर लाई जाएंगी राशन की दुकानें। तो दोस्तों 35 लाख युवाओं को मिलेगा फ्री टैबलेट स्मार्टफोन। आप भी आवेदन तुरंत कर दीजिए। दरअसल आपको बता दें, सीएम योगी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के तहत युवाओं को तकनीकी रूप से मजबूत करने के लिए इस प्रस्ताव की मंजूरी दे दी गई है। अब ऐसे में विद्यालय फिर से खुलने वाला है और जिन लोगों ने आवेदन किया था उन लोगों को टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा। बताया जा रहा है कि पच्चीस लाख स्मार्टफोन दिए जाएंगे तो दस लाख टैबलेट का वितरण होगा। ऐसे में अगर आप बारहवीं पास कर लिए हैं तो आपको भी टैबलेट स्मार्टफोन मिलेगा, लेकिन उन छात्रों को सबसे पहले दिया जाएगा जिनके पास मैसेज आ गया है, जिन्होंने आवेदन कर दिया था। आदिपुरुष मूवी को लेकर एक बड़ा अपडेट और आ गया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की बेंच ने मनोज मुंतशिर, भूषण कुमार समेत तीन लोगों को तलब किया है। रिलीज होने के बाद से ही यह फिल्म लगातार विवादों में है। कोर्ट ने इस फिल्म के मामले में सुनवाई करते हुए मनोज मुंतशिर, भूषण कुमार और ओम रावत को तलब किया है। तो ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।